Hello everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel online education. मैं उपस्थित हूँ पंद्रह आठ दो हज़ार तेईस की महत्वपूर्ण एजुकेशनल अपडेट को लेकर। वीडियो में बात करेंगे सरदार पटेल यूनिवर्सिटी की ये जो कैंसल्ड एग्ज़ाम है ये कब होंगे, स्थगित परीक्षाएँ कब होगी। साथ में अपडेट रहेगा कि क्या एचपीयू ने भी इस हफ्ते की परीक्षाएँ रद्द हो गई है या नहीं। इसके अलावा बात करेंगे BDS first year, second year, third year exams कब हो रहे हैं, इसकी डेट शीट आउट हो गई है नहीं। इसके अलावा HPTU UG counselling पर बड़ा अपडेट आया है पोस्टपोन के रिगार्डिंग, और बात करेंगे Hppsc exams postpone. इसके अलावा स्कॉलरशिप से संबंधित बात करेंगे कि कौन सी स्कॉलरशिप आप प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा एकलव्य जो मॉडल स्कूल है, साथ में बात करेंगे इंडिपेंडेंस डे की। तो पंद्रह आठ दो हज़ार तेईस की महत्वपूर्ण अपडेट्स। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले बात करते हैं सभी आप सभी लोगों को देश के सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद। शुरू करते हैं आज के लेक्चर को। तो सिर्फ तिरंगा फहराया जाएगा, सांस्कृतिक कार्यक्रम नहीं होंगे। तो संपूर्ण हिमाचल प्रदेश में भारी बारिश के चलते और जो नुकसान हुआ है उसके चलते हिमाचल के माननीय सीएम सीएम के आदेशानुसार सिर्फ तिरंगा फहराया जाएगा प्रत्येक जगह और सांस्कृतिक कार्यक्रम नहीं होंगे। बात करते हैं सरदार पटेल यूनिवर्सिटी की। तो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी ने पिछले कल नोटिस जारी करके अपने एक हफ्ते का जो एग्ज़ामिनेशन 14 से 21 तक के जो एग्ज़ाम्स है, सॉरी 14 से 19 तक के जो एग्ज़ाम है इनको पोस्टपोन कर दिया था। इसके अलावा जो एग्ज़ाम 14 तारीख को होना था पहले, ये एग्ज़ाम अब जो है 21 तारीख को होगा। तो आप ध्यान में रखें, यदि आपका एग्ज़ाम पहले 14 तारीख को था तो अब ये 21 को होगा। और 16 आठ 2023 को जो एग्ज़ाम होना था वो 22 आठ 2023 को होगा। बाकी जो एग्ज़ाम है उनको रीशेड्यूल आएगा और 22 के बाद के एग्ज़ाम एज it is चलेंगे। ये था सरदार पटेल यूनिवर्सिटी के संबंध में महत्वपूर्ण अपडेट। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने कोई भी इस तरीके का अभी अपडेट जारी नहीं किया है। सिर्फ हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी का एक पेपर पोस्टपोन हुआ है जो था तेरह आठ दो हज़ार तेईस को, अर्थात तेरह आठ दो हज़ार तेईस के बाद चौदह तारीख को जो पेपर होना था, चौदह आठ दो हज़ार तेईस को जो पेपर था वही सिर्फ हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी के द्वारा स्थगित किया गया है। हो सकता है आज देर शाम तक कोई नोटिस आए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, यहाँ से आपको ज़रूर मिल जाएगा। बाकी आप तैयारी करते रहें। तो एज सच ऐसा कोई नोटिस आया नहीं है हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी के द्वारा, जिस तरीके से सरदार पटेल यूनिवर्सिटी ने नोटिस निकाला है। अब बात करते हैं हिमाचल प्रदेश जो टेक्निकल यूनिवर्सिटी है हमीरपुर, यहाँ पर एक तो जो गेस्ट फैकल्टी के इंटरव्यू होने हैं उनको पोस्टपोन कर दिया गया है, अगर आपने यहाँ पर गेस्ट फैकल्टी के लिए भरा था। दूसरा, यहाँ पर जो ऑन the spot UG और पीजी के लिए जो एडमिशन्स रखी थी, यूजी और पीजी कोर्सेज के लिए ऑन the spot जो एडमिशन रखा गया था उसको भी पोस्टपोन कर दिया गया है। आप जो है वेबसाइट को रेगुलरली चेक करते रहे या आपको मेरे चैनल के माध्यम से भी अपडेट मिल जाएगा। तो यदि आप यहाँ पर यूजी के कोर्सेज़ के लिए और पीजी के कोर्सेज़ के लिए एचपीटीयू में अप्लाई अगर आपने किया था और उसकी ऑन द स्पॉट एडमिशन के लिए आप जा रहे थे तो वो पोस्टपोन कर दी गई है। इसके साथ ही यहाँ पर जो बी आर्किटेक्चर है, इसके अलावा बी फार्मा लेटरल एंट्री है और बी टेक लेटरल एंट्री है, तो इसके लिए कंसर्न इंस्टीट्यूशन में आपको जो रिपोर्ट करने के लिए समय दिया गया था वो पहले 15 से 16 तारीख दिया गया था, लेकिन अब इसको बढ़ाकर जो है 21 अगस्त तक कर दिया गया है। तो यदि आप HPTU के विभिन्न संस्थानों से ये सभी कोर्सेज कर रहे हैं तो 21 अगस्त तक आप अपने कैंपस में जाकर रिपोर्ट कर सकते हैं यदि काउंसलिंग में आपको नंबर मिल गया है। तो बात करते हैं BDS की। तो BDS के जो पहले, दूसरे, तीसरे जो साल की परीक्षाएं हैं वो 9 सितंबर से हो रही है। तो अटल मेडिकल एंड रिसर्च विश्वविद्यालय जो मंडी है वो ये पेपर जो है 11 दिसंबर तक चलने वाले हैं। इसके लिए डेट शीट जारी कर दी गई है। तो 9 सितंबर से शुरू हो रही है ये परीक्षाएं। तो यदि आप BDS फर्स्ट, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर में हैं तो 9 सितंबर से आपकी परीक्षाएं शुरू हो रही है। और ये परीक्षाएं जो है इनका जो समय रहेगा 10 से 1 बजे तक रहेगा और तीसरे साल की परीक्षाएँ 11 सितंबर से शुरू होगी। पहला पेपर जनरल मेडिसिन का होगा, 13 को जनरल सर्जरी। तो इस तरीके से इनका कुछ शेड्यूल है। ये 11 तारीख से जो पेपर शुरू हुए थर्ड ईयर वालों के और 18/9 को ये ख़त्म हो रहे हैं। इसके अलावा फर्स्ट ईयर वालों के 3/10 से शुरू होकर 9/10 पर ये ख़त्म हो रहे हैं। बात करते हैं लोक सेवा आयोग की। तो HPPSC ने, हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन ने अपनी जो भर्ती परीक्षाएं हैं वो स्थगित कर दी गई है और इन भर्ती परीक्षाओं के लिए Himachal Pradesh public service commission नए सिरे से रीशेड्यूल जो है जारी करेगा। तो जुडिशियल सर्विसेज और डेंटल का जो SDO का शेड्यूल है ये फिर से आएगा। तो लोक सेवा आयोग ने भारी आपदा और बरसात के चलते अपनी परीक्षाएं स्थगित कर दी है। इनमें जुडिशियल सर्विसेज की जो मेंस थे, इसके अलावा मेडिकल ऑफिसर डेंटल था, असिस्टेंट इंजीनियर सिविल, जल विभाग, शक्ति विभाग, आचार्य संस्कृत के स्क्रीनिंग टेस्ट, तो ये सब इसमें शामिल थे। इसके अलावा आयुर्वेदिक मेडिकल ऑफिसर था, इसमें असिस्टेंट प्रोफेसर बॉटनी की जो पर्सनैलिटी टेस्ट है तो ये भी स्थगित कर दिए गए हैं। लोक सेवा आयोग की तरफ से जो सचिव है देवेंद्र कुमार रतन, उनकी ओर से ये सूचना जारी की है। और जो एचपी जुडिशियल सर्विसेज पहले 19 से 24 अगस्त को शेड्यूल की गई थी, अब इसका जो है रीशेड्यूल आएगा। इसके अलावा मेडिकल ऑफिसर डेंटल इसकी परीक्षा 20 अगस्त को थी और दूसरी तरफ पर्सनैलिटी टेस्ट जो था वो अगस्त में तय किए गए थे, तो अब इन सब का रीशेड्यूल आएगा। तो यदि आप ये सभी एग्ज़ाम दे रहे थे या पर्सनैलिटी टेस्ट में अपीयर हो रहे थे तो आपको और समय मिल गया है, आप अच्छे से और तैयारी करें। इसके अलावा बात करते हैं छात्रवृत्ति की। तो अतल माहेश्वरी जो छात्रवृत्ति परीक्षा है दो तेईस, उसके लिए आप आज से आवेदन कर सकते हैं और तीस अगस्त जो है लास्ट तारीख है आवेदन करने की। तो अलग अलग शहरों में इसकी लिखित परीक्षा होगी। तो दृष्टिहीनों के लिए दो विशेष छात्रवृत्तियां पहले ही दी गई है। तो अमर उजाला फाउंडेशन इस छात्रवृत्ति को देता है, अतुल माहेश्वरी छात्रवृत्ति, और तीस अगस्त से आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इस बार जो आपको जो सुविधा के अनुसार आपको शहर का चयन करना है, इकहत्तर जो शहर है भारत में, वहाँ पर जो है इसका आप जो पेपर है वो दे सकते हैं। इस वर्ष जो अतुल माहेश्वरी जो छात्रवृत्ति परीक्षा है वो नौवीं, दसवीं और प्रादेशिक बोर्ड के विद्यार्थियों को पचास पचास हज़ार रुपये की तेईस छात्रवृत्तियाँ और ग्यारहवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों को सेवेंटी सेवेंटी फाइव थाउजेंड की तेईस छात्रवृत्तियाँ दी जाएगी। तो इस परीक्षा में भाग लेने के लिए आपको जो प्रादेशिक शिक्षा बोर्ड है वहाँ से आपको नौवीं से बारहवीं की कक्षा में पढ़ने वाले और पिछली जो वार्षिक परीक्षा में न्यूनतम आपके पास साठ फीसदी अंक जो जिन विद्यार्थियों ने पाए हैं वो इसके लिए पात्र होंगे। इसके अलावा वार्षिक आय जो है आपकी दो लाख रुपए से कम होनी चाहिए परिवार की, और जो बीपीएल कार्ड धारक है उनको ही इसमें प्राथमिकता मिलेंगी। तो यदि आप बीपीएल से हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन से हैं, जो विधि कक्षा में विद्यार्थी आठ में पढ़ रहे हैं या बारहवीं पास कर चुके हैं तो वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं एकलव्य जो मॉडल आवासीय स्कूल है इसकी चयन परीक्षा ग्यारह सितंबर को होगी। तो प्रदेश के जो दस केंद्रों में एकलव्य मॉडल आवासीय स्कूल है इनकी चयन परीक्षा फिर से स्थगित कर दी गई है। प्रदेश में हो रही भारी बारिश के चलते विभिन्न स्थानों और मार्गों पर भूस्खलन होने के कारण सड़कें अवरुद्ध होने से ये परीक्षा स्थगित कर दी गई है। और अब यह परीक्षा जो है दस सितंबर को सुबह ग्यारह बजे से दोपहर में जो रिशेड्यूल की गई है। तो ये अब ये परीक्षा दस सितंबर को ग्यारह बजे से दोपहर एक बजे तक चलेगी और तय किए गए ये जो परीक्षा केंद्र है उन पर ही ये चलने वाली है। तो ये थे आज के मुख्य update. Thank you very much.